आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमेरिका ने कहा है कि भारत को परमानेंट सीट मिलनी चाहिए, जो बाइडन ने बोला है। प्रधानमंत्री मोदी जी से बोला कि जो भी इनिशिएटिव है, भारत एक बहुत ही जरूरी आवाज है आज दुनिया पर। United Nations सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरशिप आपको बिल्कुल मिलनी चाहिए, रिफॉर्मेशन की जरूरत है। साथ में हम ग्लोबल रीजनल पार्टनर्स के साथ मिलकर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन को सपोर्ट करने वाले हैं, इनिशिएटिव्स लेंगे, प्रॉस्पेरिटी सस्टेनेबल डेवलपमेंट बढ़ेगा, मजा आएगी। हम सब ये चाहते हैं कि United Nation चार्टर सपोर्ट करे। तीन पिलर्स हैं यूएन सिस्टम के, और सबसे बड़ी बात इसको बदले। देखिए, आज हम भारत के परमानेंट मेंबरशिप की बात करेंगे कि क्या वाकई में भारत को परमानेंट मेंबरशिप United Nations में मिलेगी। हम थोड़ा इतिहास भी देखेंगे, कई बार मैंने इस पे वैसे लेक्चर्स लिए हैं। अब इसी को लेकर मैं ये किताब कहाँ गई, एक करूंगा मैं लेक्चर, लेकिन उससे पहले दोस्तों हमारा शानदार कोर्स साइकोलॉजी ऑफ अट्रैक्शन का दो सौ अस्सी रुपए का कोर्स है ये। सिर्फ बीस कूपन कोड बचे हैं, make the best out of it. Attraction coupon code use करिए। साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मयूरिका दास बताएंगे कि इन सारी चीजों में कैसे महारत हासिल करें, और साथ ही साथ क्लासेस उनतीस सितंबर से स्टार्ट होनी है। वैलिडिटी की आपकी उनतीस सितंबर से ही शुरू होगी, छह महीने की वैलिडिटी है। ओके, तो बिल्कुल भी देर ना करें, ऐप को डाउनलोड करें वरना वेबसाइट विजिट करें। तो बात इतनी सी है कि यूनाइटेड नेशन परमानेंट मेंबरशिप के लिए हम कई बार बात भी कर चुके हैं। हर किसी को चाहिए कि भारत को एक बार परमानेंट मेंबरशिप मिल जाए, लेकिन वही है कि तू कहे तो चांद तारे तोड़ कर लेकर आऊं, लेकिन उन सबका तू करेगी क्या? तो वही चीज है कि भारत आखिरकार यूनाइटेड नेशन परमानेंट मेंबरशिप का करेगा क्या? बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन क्या भारत को यह मिलेगी? मेरा पर्सनल मानना यह है, आप मुझसे एग्री डिसएग्री कर सकते हैं, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन अमेरिका कह रहा है कि परमानेंट मेंबरशिप भारत को हम देंगे। बराक ओबामा ने कहा था कि भारत को परमानेंट मेंबरशिप मिलनी चाहिए। जो बाइडन ने मैनिफेस्टो में बोला था, इलेक्शन जो पिछले साल, मतलब पिछली बार जब दो हज़ार बीस में वो इलेक्शन लड़े थे, कि हम सपोर्ट करेंगे भारत की परमानेंट मेंबरशिप को, और ये इन्होंने कल भी बोला है। तो क्या प्रॉब्लम है? अभी अमेरिका एक रेजोल्यूशन लेके आया था, कह रहा था कि प्रस्ताव था कि यूनाइटेड नेशन में जो भी वीटो करे, वीटो पावर होती है ना, ना कहने की पावर, तो उसको जस्टिफाई करना होगा। नहीं पास हुआ। क्यों नहीं पास हुआ? क्योंकि पास ही नहीं हो सकता मेरे भाई। यूनाइटेड नेशन एक डिस्क्रिमिनेटरी ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें जर्मनी नहीं है, पी फाइव प्लस वन बोला जाता है। हालांकि देखिए, यूनाइटेड नेशन सबसे बड़ी दुनिया की ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें दुनिया के सारे देश हैं, लेकिन हमको यह भी समझना पड़ेगा कि यूएन ने अभी तक कुछ खास हासिल नहीं किया, बट फिर भी ये बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी है क्योंकि आप इंटरनेशनल लेवल पे ये मुद्दे उठाते हो। जब आप यूपीएससी का आंसर लिखोगे तो आपको प्रॉज एंड कॉन्स दोनों लिखने पड़ेंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर हम इससे हटे तो ऐसा नहीं कि यूनाइटेड यूएन बहुत चीजों पे फेल रहा है, ठीक है।
लेकिन भारत के लिए क्या, जब यूनाइटेड नेशन बना, वर्ल्ड वॉर वन में लीग ऑफ नेशंस बनाया गया, लीग ऑफ नेशन 1919 में फेल हो गया। 1945 में वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ, तब बोला कि भैया लड़ाई लड़ाई माफ करो और यूएन बनाओ, तो यूनाइटेड नेशन बना 1945 में। तब नया नया बना था, पूरी दुनिया साथ में थी। भारत को लगा कि बस बल्ले बल्ले हमारी सारी बातें सुनेगा यूनाइटेड नेशन। जवाहरलाल नेहरू कश्मीर को लेकर चले गए, वो मामला वहीं अटक गया। तब जवाहरलाल नेहरू को भी पता कि पॉलिटिक्स सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर यहां पे प्ले करने वाली है। 1950 में ताइवान, उस समय चाइना नहीं था परमानेंट मेंबर। क्यों नहीं था चाइना परमानेंट मेंबर? क्योंकि यहां पे पूरी दुनिया चियांग काइशेक को सपोर्ट कर रही थी, लेकिन कम्युनिस्टों ने उनको हरा दिया, चियांग काइशेक भाग गए ताइवान, तो असली जो सरकार है वो तो ताइवान में चली गई, तो ताइवान परमानेंट मेंबर बना। उन्नीस सौ, नाइनटीन फोर्टी नाइन में, उन्नीस सौ उनचास में कम्युनिज्म आ गया चाइना में। चाइना पहले परमानेंट मेंबर नहीं था, ताइवान था। तो अब यहां पे बोला कि आप आ जाइए, तो भारत ने बोला कि नहीं, चाइना को आप दीजिए परमानेंट मेंबरशिप। ऐसे ही प्रस्ताव कहा जाता है सोवियत ने 1955 में भारत को दिया था, लेकिन तो भी भारत ने नकार दिया। जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि नहीं, ऐसा आप समझिए कि कोल्ड वॉर, उस समय उन्होंने लगा होगा कि कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स है, तो आप चाइना को दीजिए, उनका काफी साइज बड़ा है तो वो ज्यादा डिजर्व करते हैं। हालांकि जवाहरलाल नेहरू ने लोकसभा में जब वो स्पीच दे रहे थे तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई प्रस्ताव भारत को मिला ही नहीं था कि भारत परमानेंट मेंबर हो जाए, हमको ऐसा कोई भी प्रस्ताव नहीं मिला था, यह सब बकवास है। मिला था नहीं मिला था, अफवाह है तो बात भी हुई होगी, लेकिन कुल मिला के बात यह है कि चाइना परमानेंट मेंबर बन गया ताइवान को हटा के 1955 के बाद। अब देखिए यूनाइटेड नेशन का परमानेंट मेंबरशिप मतलब क्या है। देखिए यूनाइटेड नेशन के कई सारे अंग हैं। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली अलग है, लेकिन उनका सबसे इंपॉर्टेंट है United Nation Security Council. Total 15 member चुने जाते हैं। भारत अभी 8 बार नॉन परमानेंट मेंबर रह चुका है, जिसमें 5 परमानेंट है, आंधी आए तूफान आए, लेकिन ये हमेशा रहेंगे। अब इसमें कौन कौन से हैं? जिन्होंने, वो लोग जिन्होंने हराया था जर्मनी को, तो कौन कौन एलाइड फोर्सेस में थे? अमेरिका, ठीक है, चाइना, चाइना ने, चाइना हराया क्या? चाइना तो पिटा था बहुत ज्यादा, एक्चुअली मेन तो अमेरिका ने ही हराया था, बट चाइना क्योंकि अलाइड के साथ था इसलिए। रशिया मतलब उस समय का सोवियत, ब्रिटेन और फ्रांस, ये परमानेंट मेंबर है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पावर इनकी है वीटो पावर, इसी पे ही है मेन मुद्दा। ना कहने की मतलब अगर मान लीजिए कोई रेजोल्यूशन पास हुआ, शाहिद लतीफ एक आतंकवादी, United Nation designated terrorist list में डालो, चाइना ने वीटो कर दिया, चाइना ने वीटो कर दिया तो वो हो नहीं पाया। एक भी वीटो कर देगा तो वो प्रस्ताव कैंसिल हो जाएगा। ये गलत है कि नहीं, आप मुझे बताइए। यूनाइटेड नेशन के प्रोविजंस किस तरीके से सही हो गए? अफ्रीका का एक भी परमानेंट मेंबर नहीं है, 10 नॉन परमानेंट भी हैं, एक भी परमानेंट मेंबर नहीं है। साउथ अमेरिका का एक भी परमानेंट मेंबर नहीं है। इतने बड़े बड़े कॉन्टिनेंट्स है ये।
साउथ ईस्ट एशिया नहीं, उसके रिप्रेजेंटेशन ना के बराबर है। जर्मनी नहीं है, हालाँकि पी फाइव प्लस वन बोला जाता है, बट सच्चाई तो यह कि जर्मनी नहीं है, ठीक है। तो ये सब तो है नहीं permanent member, right. Islamic world का एक भी देश परमानेंट मेंबर नहीं है। तो बात यह बताइए कि कैसे हो सकता है फिर इंडिया को परमानेंट मेंबरशिप मिलनी चाहिए? नंबर वन इंडिया है यार, भारत को सबसे पहले यहाँ पे रखना चाहिए, सबसे ऊपर रखना चाहिए पॉपुलेशन के हिसाब से। डेमोक्रेसी है हमारे पास, पॉपुलेशन है हमारे पास, 2000 क्या साढ़े पांच हजार सालों से हमने प्रूव किया है कि हमारे बिना तुम्हारा कुछ नहीं होगा। भारत जियोपॉलिटिक्स को लीड कर रहा है। भारत जो है टेक्नोलॉजी में बहुत आगे है। टेक्नोलॉजी देखिए, हाँ आप जो जितने भी भारत एक्सपोर्ट करता है अपनी सर्विसेज, बड़ी बड़ी कंपनीज में आधे से ज्यादा भारतीय काम करते हैं। तो हर तरीके से भारत तो सफल है। अब इंडिया को अगर आप परमानेंट मेंबरशिप नहीं दे रहे तो किसी को नहीं मिलने वाली। क्यों नहीं मिलने वाली? क्योंकि देखिए इसमें आर्टिकल 108, 109 है। अब इसमें यही है ना कि देखिए कोई भी अगर आपको देखिए यूनाइटेड नेशन को इंडिया को इसमें लाने के लिए आपको यूनाइटेड नेशन चार्टर को अमेंड करना पड़ेगा। अब सब कुछ यूनाइटेड नेशन चार्टर के ऊपर डिपेंड करता है और उसमें आर्टिकल्स हैं, तो आर्टिकल साफ साफ ये कहता है कि आपको सबकी सहमति चाहिए। तो क्या लगता है चाइना राजी होगा भारत को आने के लिए? नहीं। क्या लगता है, देखिए मुश्किल है, फ्रांस ब्रिटेन हो सकता है ये भी ना राजी हो, ये दिखाएँगे कुछ, अमेरिका राजी है, चलिए रशिया राजी हो जाएगा, लेकिन बाकियों का क्या? न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में एनएसजी में तो चाइना ने भारत को आने नहीं दिया, तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल तो भूल जाइए, आपको इसको अमेंड करना पड़ेगा। क्या कर सकता है भारत? भारत अपने आप को बहुत ताकतवर बना सकता है। भारत को डोमिनेट करना पड़ेगा पूरी दुनिया में, तभी होगा जैसे हम पहले किया करते थे। टेक पे काम करना पड़ेगा, स्टेम पे काम करना पड़ेगा भारत को। भारत को बड़ी कंपनीज पैसे पे काम करना पड़ेगा, मिलिट्री को रीऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, उनका और ज्यादा दबदबा बढ़ाना पड़ेगा। United nation peace keeping force में सबसे ज्यादा भारत की मिलिट्री है। कितने कितने सैनिकों ने बलिदान दिया है यूएन पीस कीपिंग फोर्स में, आपको बता दूँ। भारत ने यूनाइटेड नेशन के सारे क्राइटेरिया को तो फुलफिल किया है, लेकिन यूनाइटेड नेशंस ने हमारे लिए क्या किया? कुछ नहीं किया। यूनाइटेड नेशंस ने हमारे लिए कुछ भी नहीं किया, हर एक चीज पे फेल रहा है। यूनाइटेड नेशंस को तो कुछ कंडेम भी नहीं कर सकते, वो कुछ नहीं कर सकते। क्या हो रहा है रशिया यूक्रेन वॉर में, क्या कर लिया, क्या उखाड़ लिया? या इजराइल और हमास युद्ध में क्या उखाड़ा? इतने रेजोल्यूशन हुए, कहां लोग तो मर रहे हैं अभी भी, ठीक है। तो बात यही है कि कुछ हो नहीं रहा है फिलहाल। और क्या भारत बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है, या भारत को ऐसा क्या मिल जाएगा, एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म मिलेगा। लेकिन भारत को नए ग्रुप्स बनाने चाहिए, जैसे भारत क्वाड भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसकी मीटिंग ऑलरेडी चल रही है। अमेरिका, क्योंकि इसमें चार इकोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और वो पूरी दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी जो है वो इस ग्रुप में है।
जी एट को भारत को देखना पड़ेगा, जी ट्वेंटी की बात करें तो उसको भारत को एक नए अल्टरनेटिव रूप में देखना पड़ेगा। भारत अपनी तरफ से एक नया ग्रुप बनाए, जैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, क्या भारत कुछ इस तरीके से नहीं, आईसीओ इंडियन कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, इस तरीके से भारत बिम्स्टेक, आसियान, सार्क, या भारत इसमें लीड ले। अगले साल दिल्ली डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन आएगा, क्वाड की समिट अगले साल भारत में होगी, जाहिर सी बात है। तो यूनाइटेड नेशन परमानेंट मेंबरशिप के लिए आपको यूएन चार्टर को अमेंड करना पड़ेगा। अब एस जयशंकर ने कहा दो साल पहले ये बात, मतलब दो साल कह रहे क्या, छह महीने पहले बात बोली थी कि भारत को परमानेंट मेंबरशिप मिलेगी, लेकिन बहुत मुश्किल है कहना और करना, ये सब डिपेंड करता है दूसरे देशों के ऊपर। और दूसरे देश अभी तो कह रहे हैं, लेकिन जब करने की बारी आएगी तो कितना वो साथ देंगे ये देखने की बात होगी। ये लेक्चर था, आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपके कमेंट्स मैं पढ़ता हूं, मेरी, मैं तो नहीं पढ़ पाता हूं, लेकिन मेरी टीम पूरा एक एक कमेंट को देखती है और मुझे बताती भी है। तो बिल्कुल आप कमेंट्स, अ, डालिए इसमें और मैं देखूंगा कि बेस्ट कमेंट कौन सा है, तो शायद मैं अगली बार हाईलाइट भी कर दूं। Thank you so much.